से आज क्या संदेश आया और ये बताने के लिए डिफेंस एक्सपर्ट से बेहतर कोई नहीं हो सकता है और इसीलिए आज शान के साथ हमारे साथ जवाब तो देना होगा में डिफेंस एक्सपर्ट्स का पैनल मौजूद है और उनको इंट्रोड्यूस करते हुए मैं बधाई देती हूं। एक तो छब्बीस जनवरी की गणतंत्र दिवस की आप सभी को सर। हमारे साथ major general retired K K Sinha इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं। Major general retired Ashwini Siwach साहब डिफेंस एक्सपर्ट के तौर पर हमारे साथ हैं। Praful Bakshi wing commander fighter pilot हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। साथ ही air marshal retired B K Pandey defence expert के तौर पर हमारे साथ हैं। उमाकांत लखेरा सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आप पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं, वो भी हमारे साथ आज की इस चर्चा में शामिल हैं। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज बहुत बेहतरीन, बहुत खास मौका है बात करने के लिए भारत की ताकत का। एक छोटा सा ब्रेक हम ले रहे हैं, लौटेंगे फौरन, चर्चा आगे जारी है। ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। जवाब तो देना होगा आप देख रहे हैं और आज राष्ट्र का उत्सव है, छब्बीस जनवरी का मौका है और हमारे साथ डिफेंस एक्सपर्ट्स मौजूद हैं जो भारत की ताकत का वर्णन करने वाले हैं और हम कितने तैयार हैं दुश्मनों को जवाब देने के लिए। आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करती हूं और सबसे पहले मेजर जनरल के के सिन्हा, मेरा सवाल आपसे है, आज की जो तस्वीर राजपथ से देखने को मिली, क्या वो ये साफ दर्शाती है कि देख लो, समझ लो, सुन लो अच्छे से इस बात को कि अगर हमारी तरफ आंख उठा के देखी तो भारत तैयार है पूरी तरह से जवाब देने के लिए?
पूर्णिमा जी ने आपने बहुत सही फरमाया। एक नेशन अपने जो कॉम्प्रिहेंशन नेशनल पावर कहते हैं, जिसमें सॉफ्ट पावर और हार्ड पावर, हार्ड पावर है वो मिलिट्री पावर्स है, उसका एक सॉफ्ट प्रदर्शन होता है जब हम गणतंत्र दिवस के मौके पर ये करते हैं। और ये भारत बहुत दूरदर्शी रहा है इस मामले में। देखिए अमेरिका तक अब डोनाल्ड ट्रंप ये करना चाहते हैं, अमेरिका में ये नहीं होती है प्रदर्शन, मगर वो करना चाहते हैं, उनमें अभी जद्दोजहद चल रही। भारत आज सत्तर सालों से ये करता आ रहा है और ये कॉम्प्रिहेंशन नेशनल पावर का एग्जीबिशन है जिसमें केवल मिलिट्री पावर नहीं है। मैं नेशनल पावर की क्या बात करता हूं जिसमें सॉफ्ट पावर है। आप बच्चों को देखो, देखो जो जो हमारे मिलिट्री फोर्सेस के अलावा जो आर्मी, नेवी, एयरफोर्स है, इसके अलावा जो हमारे रिजर्विस्ट हैं वन पॉइंट थ्री मिलियन हमारे जो कैपेफ हैं, जो हम सेंट्रल फोर्सेस कहते हैं, उसके बाद विमेन पावर, आपका ये सॉफ्ट पावर, सब चीज का प्रदर्शन इसमें होता है। और ये केवल हम ये नहीं कि केवल पाकिस्तान या चाइना को एक मैसेजिंग करते हैं, और हम पूरे विश्व में आज देखिए जब जिस तरह से भारत किस जगह से जो एक एब्सोल्युटली पिछड़ा हुआ देश था जब हमें सैंतालीस में आजादी मिली, और आज हम पहुंच गए हैं जो एक पोलैरिटी के अंदर में एक पावर हस्ती रखता है। तो इतनी जल्दी जो उभार आती है एक देश जिसको दो सौ सालों तक कुचला गया, लंबे उस जो जंजीरों में फंसा हुआ था, उससे इत, ये इतिहास में नहीं है कि सत्तर साल में अमेरिका को तीन सौ साल लग गए जब उसको फर्स्ट पोजीशन में आने। जिस तरह से भारत शक्ति की तरह उभर रहा है, आने वाले पंद्रह बीस सालों में वो वर्ल्ड के लिए, और देखिए कि सबसे बड़ी चीज है कि हम अपने प्रभुत्व को जमाना नहीं चाहते।
हम अपने प्रभुत्व को केवल स्टैब्लिश करना चाहते हैं कि देखो दुनिया, भारत बढ़ रहा है और हमारी पोजीशन है। और यही आज शोकेसिंग में बहुत अच्छा हुआ। केवल वो नहीं जो मिलिट्री हार्ड पावर्स है, जो मिक्सचर आप देखती हैं, जो नृत्य है, गान है, सभ्यता है, संस्कृति है, जो हमारी विकास की गाथा है, वो हम देखते हैं। तो इससे हमारे, और ये मैसेजिंग केवल वर्ल्ड के लिए नहीं है, एक वन पॉइंट थ्री बिलियन जो पीपल है, एक सौ तीस करोड़ जनता है, उसके you know उसके अंदर में जो उत्साह का संचार होता है, केवल हमें नहीं, आप में होता है, उन बच्चों में होता है। तो ये एक बहुत बड़ा मैसेजिंग है और मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छी परंपरा है और इसको हमको कायम रखना चाहिए।
लेकिन लेकिन मैसेज ये बहुत साफ है कि हम किसी पर अपना दबाव बनाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम अपने आप को ताकतवर बना रहे हैं।
नहीं, हमें।
अश्विनी सिवाच, आप इत्तेफाक रखते हैं? क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह की ताकत हम देख रहे हैं, भारत बनता जा रहा है, एक तो दुश्मनों को जवाब देखिए देना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि उनके जो मुंह खुलते हैं वो बंद हो जाए, सबसे पहली चीज। लेकिन भारत अपने आप में कितना सक्षम, कितना ताकतवर हो रहा है, वो आज की तस्वीर जरूर दिखावे।
देखो पूर्णिमा, एक चीज ध्यान रखनी पड़ेगी कि हमें ताकतवर बनना है।
हम्म
हमारे पास दो पड़ोसी देश हैं जो हमारे लिए एक बहुत बड़ा खतरा है, चीन जो नॉर्थ में और हमारे वेस्ट के अंदर जो है वो है पाकिस्तान।
हम्म
आपको पता है ये दोनों के दोनों देश जो हैं, एक तो इनका आपस में मिलाप है और दोनों चीन जो है ज्यादातर बहुत ही मॉडर्नाइज कर रहा है अपने आप को। उसने अपनी फौज को काट दिया है, कम कर दिया है और उसको मॉडर्नाइजेशन की तरफ ले जा रहा है। चाहे वो साइबर वारफेयर है, चाहे वो स्पेस है, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स है, उसकी तरफ ज्यादा ध्यान दे रहा है। Cut the tail, cut the flap and improve the teeth, ये एक मैसेज जो कर रहा है चीन वो बहुत जरूरी है।
हम्म
और चीन ने क्या किया है कि इसको कट करके उसने अपनी नेवी और एयरफोर्स पे बहुत ज्यादा ध्यान दिया है।
हम्म
आपको पता है आज चीन जो कार्रवाई कर रहा है वो चाहता है पैसिफिक इंडिया ओशन के अंदर अपनी सबमरीन जाएं, इसके छह एयरक्राफ्ट कैरियर हों।
हम्म हम्म
आज की तारीख में उनके पास एक है और एक बन रहा है और एक ट्रायल कर रहा है। आने वाले समय में छह एयरक्राफ्ट कैरियर होंगे, दो सौ से ज्यादा सबमरीन होंगी जो कि इंडिया पैसिफिक ओशन में होंगी, इंडिया ओशन में। और इसके साथ साथ बड़े ही तजुर्बे से वो एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स लगा रहा है इंडिया की तरफ, चारों तरफ से घेराबंदी कर रहा है।
हम्म
आप स्टार्ट हो जाओ म्यांमार से कबू कप्पू, उसके बाद आप आ जाओ बांग्लादेश के अंदर आपका चिटागोंग, श्रीलंका के अंदर हमनटोटा, उसके बाद मालदीव के अंदर फिर जिबूटी, फिर ग्वादार है पाकिस्तान में। तो एक प्रकार से यहां पर एक माला सी जोड़ दी है हमको इन सर्कल करने की, और वो एक अपनी नेवी को इतना स्ट्रॉन्ग कर रहा है, आने वाले टाइम में ये एक प्रकार से बहुत बड़ी थ्रेट हो सकती है।
हम्म हम्म
इसके साथ साथ वो मॉडर्नाइज कर रहा है अपनी एयरफोर्स को, और आज की तारीख में उन्होंने जो हम जो रफेल लेने वाले हैं और जो दो स्क्वाड्रन आ रहे हैं छत्तीस के, वो चार पॉइंट पांच जो कैटेगरी के हैं दर्जे के, वो फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट ले बढ़ा रहा है जे ट्वेंटी।
हम्म
तो ओवरऑल जो चीन है बहुत ही जल्द जल्दी से अपने आप को शक्तिशाली बनाता जा रहा है और वो हमारे लिए खतरा है।
हम्म ठीक, मैं
और इसका मिलाप इसका मिलाप जो पाकिस्तान के साथ हो जाता है तो तब ज्यादा खतरा बढ़ जाता है।
हम्म
मैं ये बताना चाहता हूं, पाकिस्तान का एक मुद्दा है bleed India with thousand cut, मतलब कि हमें ऐसे काम करते रहो कि इंडिया को भरने मत दो।
हम्म हम्म
और ये जो इसी पॉलिसी को मद्देनजर रखते हुए उसने कश्मीर के अंदर टेररिज्म फैला रखा है।
हम्म
और जब कश्मीर के अंदर वो देख रहा है कि टेररिज्म अभी कम होता जा रहा है और इसका अंत आने वाला है, तो उसने अभी अपने हिसाब से पंजाब में इंसर्जेंसी खोलना चाहता है, जम्मू डोडा इलाके में खोलना चाहता है।
या, यानी हम्म
तो ये आने वाले समय में जो इनका गठबंधन है वो हमारे लिए बहुत बड़ा एक प्रकार से डेंजर है और हमें भी अपने आप को मॉडर्नाइज करना पड़ेगा।
हम्म वो दिक्कत भरा है। आप आप ये कह रहे हैं कि हाँ। हम्म
हम जो हैं ये नहीं कह सकते कि हम इन दोनों से मुकाबला करेंगे पुराने हथियारों से, इसलिए गवर्नमेंट को और हमको मॉडर्नाइज।
हम्म हम्म
अभी आपको दो ही मिले, अभी M triple seven light weight light ultra howitzer और के नाइन वज्र जो मिले हैं वो तीस साल के बाद मिले हैं।
बिल्कुल, आज आज वही हमने देखा, वही वही चीज। हम्म अश्विनी जी, वही मैं कह रही हूँ, हम्म मैं मैं वही कह रही हूँ मैं वही कह रही हूँ कि इसी को समझना ब्रॉडर लेवल पे बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जैसे मैं प्रफुल्ल बख्शी साहब से बात कर रही थी, वो भी यही कह रहे थे कि सबसे बड़ी बात यह है कि हम हमें ये चीजें अब मिल रही हैं, लेकिन हम कितने एक्चुअल में तैयार हैं।
पूर्णिमा, आपको सोचना पड़ेगा तीस साल के बाद।
प्रफुल्ल बख्शी, आप आप मुझे बताइए, क्योंकि देखिए स्ट्रेटेजी तो चीन बना रहा है, पाकिस्तान उसमें उसका साथ दे रहा है, लेकिन हमें अपने बॉर्डर्स को सिक्योर करना है, हमें अपने आप को आगे बढ़ाना है, भले ही हमें किसी को पीछे ना ढकेलना हो, हमें खुद को सक्षम रखना है। आप एक्चुअल में बताइए सर कि हम कितने तैयार खुद को आज सत्तरवें गणतंत्र दिवस के दिन जब हम ये परेड करते हैं, हम हथियार दिखाते हैं, कहां पर हम खड़े?
देखिए, <clears throat> सबसे पहले है अपने आप को कभी धोखा मत दीजिए। ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स एक तरफ है, मैं दोनों जनरल साहब से सहमत हूं, ये जो कह रहे थे काफी हद तक मैं इनकी बात मानता हूं, पर मैं एक बात और ऐड करना चाहता हूं। जब आप तैयारी की बात कर रहे हैं, ये जो हमारी स्थिति है, ये स्थिति ओवरनाइट नहीं हुई है, ये पिछले सत्तर साल की पॉलिसीज एंड मिलिट्री डॉक्ट्रीन्स के कारण ये हुई है। नाइनटीन सिक्सटी टू की शिकस्त और हेजिटेशन इन कारगिल वॉर, ये सारी की सारी जो सिक्सटी फाइव वॉर में इनडिसीजन, ये सारी की सारी जो चीजें हैं हमारी पुअर थिंकिंग और डॉक्ट्रिन से और प्रिपरेशन से हुई है। अब आप चाइना बॉर्डर पे चले जाइए, तवांग से लेके लेह तक चले जाइए, आप पता कि खुद जाके देखिए, आप अपनी टीम को, इंडिया न्यूज की टीम को लेके जाइए और पता कर लीजिए कि आपकी तैयारी क्या है और चीन की तैयारी क्या है।
हम्म जी। हम्म
फिर आपको पता चलेगा जहां पे आपका सोल्जर अट्ठारह दिन लगातार पहुंचने में वो ट्रेन पे बैठ के उनका हैवी आर्मर आ जाता है, वहां पे आर्टिलरी आती है, हाइट्स वहीं पहुंच जाते हैं।
जी
क्यों हो जाता है ऐसा?
हम्म
चीन ने हमसे पुअर था सैंतालीस में, हमारे बाद स्टार्ट किया है।
चीन ने वही मिग इक्कीस उसी समय लिया जब हमने लिया। हम मिग इक्कीस को रोने लगे, हमारी मीडिया इसी टेलीविजन पे फ्लाइंग कॉफिन बोल, बोलती थी, और चाइना एफ सेवन बना के पाकिस्तान को, बांग्लादेश को, श्रीलंका को, सबको दे रहा है।
हम्म हम्म
और जैसे कि अभी जनरल सिवाच ने बोला, फिफ्थ जनरेशन फाइटर बना रहा है। आप बताइए आपको क्या प्रॉब्लम है? हम अपने अंदर स्टडी नहीं करते। सिर्फ देखिए छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त में बड़ी बात करना एक और बात है, पर अपनी स्टडी करते हैं तब पता चलता हमारी वीकनेसेस कहां हैं। हमारी वीकनेसेस है डिसीजन मेकिंग में। हमारे army commanders, air force commanders इस बात पे जोर नहीं लगा पाए और ब्यूरोक्रेसी के नीचे रह गए कि वो अपनी बात पूरी नहीं कर पाए। और हर जगह यही हुआ, चाहे मोराल की बात हो, इक्विपमेंट की बात हो, किसी भी चीज की बात हो, हमारी प्रॉब्लम बहुत रही। ये मैं मानता हूं कि अब हमारी जागरूकता आ गई है, अब हमने स्टार्ट कर दिया है।
हम्म better late than never, better late than never.
बिल्कुल ठीक है, मैं बात करता हूं आज की तारीख में इस छब्बीस जनवरी के दिन बड़ी चीजें देखने को मिली, और जैसे कि जनरल सिन्हा भी बोल रहे थे और सिवाज भी बोल रहे थे, बिल्कुल ठीक है, अब कर रहे हैं, पर देखिए अब कर रहे हैं हम। जब जब आप हम, हमारी जिंदगी तो निकल ही गई है और अगली जनरेशन देखेगी वो क्या हो रही है, वो जब और क्या हम हमारे को ऑपोजिशन करने देगी। हमारी पॉलिटिकल सिस्टम ऐसा है देश का, हमारी जो पॉलिटिकल नीतियां ऐसी हैं ये होने नहीं दे रही। चाहे आप रफाल को लेने की बात करते हो, वो उसको रोक रहे हैं। आपके स्क्वाड्रन्स चाहिए आपको पैंतालीस, मेरी तरफ से पचास होने चाहिए, पर, पर, पर एक्सपर्ट्स कहते हैं पैंतालीस में मानने को तैयार हूं।
हम्म हम्म हम्म
है कितने? इकतीस। पांच साल में कितने हो जाएंगे? बाईस।
हम्म
बाईस फाइटर स्क्वाड को लेके आप टू फ्रंट वॉर की बात कर रहे हैं, किसको धोखा दे रहे हैं?
हम्म हम्म यानी यानी आप आप ये कह रहे हैं प्रफुल्ल बख्शी की स्पीड अप करने की बहुत ज्यादा जरूरत है।
ये स्पीड अप करने की नहीं, पहली बात है अपनी अपनी प्रोसीजर्स को रेक्टिफिकेशन करनी है, अपने रेक्टिफाई करना है, कहां पे फौज को आगे कदम उठाना है, क्यों उनकी आवाज कम है उसको ठीक करना है।
We are हम लेट। हाँ हम्म ठीक,
अगर आपको चेंजेस लाने हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में उसको लाइए, ऑर्डर ऑफ प्रोटोकॉल में चेंज लाना है उसको लाइए। यहां तक अगर आप ये नहीं काम करेंगे तो एथलीट एथलेटिक ट्रैक में नहीं जा सकता। उसको पूरी की पूरी प्रिपरेशन चाहिए और फौज को प्रॉब्लम वहां पे आ रही है। आपके जेसीओ रैंक को तो उन्होंने बड़ी जो जो कि क्लास टू गजेटेड पोस्ट थे वो निकाल दिया है। पूरी फौज का मोराल देखिए कहां है। आपका सोल्जर है वो नॉन उसको स्किलफुल लेबर की, की उपाधि दी गई है, उसकी मौत में तिरंगा जला के आप रोने चले जाते हैं, पर उसका कर क्या रहे हैं उसके लिए? ये प्रॉब्लम आ रही है हमारे को।
हम्म ठीक, ये ये हम्म ये ये बात बहुत अच्छी है प्रफुल्ल बख्शी, आप आप जो चीजें मेंशन कर रहे हैं कि सबसे बड़ी बात पहले हमें समझना पड़ेगा हमारी प्रॉब्लम क्या है, उसको सॉर्ट आउट करना पड़ेगा।
ये प्रॉब्लम जब तक दूर नहीं करेंगे, चाइना और पाकिस्तान आपको डराए रखेगा।
ठीक, बहुत अच्छी बात है, आज की तस्वीरें बहुत जाबाज शौर्य से भरी हमने देखी, लेकिन बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि समझना बहुत जरूरी है, उसको रेक्टिफाई करना बहुत जरूरी है।
उमाकांत लखेरा हमारे साथ हैं और उसके बाद में बीके पांडे मार्शल हमारे साथ हैं, मैं उनके पास भी आऊंगी। उमाकांत लखेरा, जिस जो बात अभी प्रफुल्ल बख्शी ने की और as a senior journalist and political commentator मैं आपसे समझ रही हूं, लगातार हम देख रहे हैं चीन की तरफ से अपनी स्ट्रेटेजी प्लान की जा रही है। खैर पाकिस्तान तो छोड़ दीजिए सर, आ, मैं पाकिस्तान की बात नहीं करना चाहती, पाकिस्तान के लिए हम काफी हैं बहुत, आ, लेकिन चीन जैसी स्ट्रेटेजी प्लान कर रहा है लगातार, आ, उसका जवाब देने के लिए हमें रेक्टिफिकेशन और स्पीड अप प्रोसेस करने की काफी जरूरत है।
मैं जो मिलिट्री रिटायर्ड जनरल साहब जितने भी हैं, मैं उनका welcome करूंगा और उनकी बातों को मैं अप्रिशिएट करता हूं, उनका दर्द भी समझता हूं, क्योंकि मैं खुद डिफेंस कॉरेस्पॉन्डेंट रहा हूं। मैं कारगिल की कॉन्फ्लिक्ट कवर की, मैंने सियाचिन, लद्दाख और जितने भी स्ट्रेटेजिक कमांड्स हैं हमारी, मैंने वहां विजिट किया और मैंने आर्मी को बहुत क्लोजली देखा है, जैसे मैंने पार्लियामेंट को क्लोजली देखा है। मैं दो तीन बातें कहना चाहता हूं बहुत जल्दी में कि पहली बात तो यह है कि जो आर्मी है, आर्मी के लिए हमारी जो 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 लीडरशिप है, पॉलिटिकल लीडरशिप है, वो उसको आर्मी की पूरी जो प्रोफेशनल अप्रोच है उसके हिसाब से आर्मी को समझना पड़ेगा। और उसकी तरह से दो तरह की तैयारियां आर्मी के लिए होती है जो मैं एज ए रिपोर्टर समझता हूं कि एक तो हमारी जो शॉर्ट टर्म में जो प्रिपरेशंस होती है और दूसरा ये कि लॉन्ग टर्म प्रिपरेशन देश के लिए होती है, क्योंकि ये देश तो यही रहेगा ना। आज जो लोग हैं जो जो सेना में है, आर्मी में है, ये कल लोग वृद्ध हो जाते हैं, ये लोग चल नहीं पाते, लेकिन देश तो यही रहेगा ना। देश की जो सीमाएं हैं उनकी सुरक्षा, उनकी उनकी सेफ्टी, और दूसरी बात यह है कि आज जो सुरक्षा वातावरण पूरे उपमहाद्वीप में है, भारत सबसे बड़ा देश है, लेकिन क्या है कि हमारी जो सॉफ्ट इमेज एक बन गई है कि देखिए पाकिस्तान जैसा पिद्दा सा देश जिसकी आबादी हमारे उत्तर प्रदेश जैसे सूबे से भी कम है, वो देश हमें हमारी नाक में दम किए हुए पिछले चालीस साल से, और हम उसकी जो जो सॉफ्ट टेररिज्म, वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म कर रहा है, क्योंकि देखिए आर्मी उसकी ऐसी है नहीं, उसके पास इतनी पावर है नहीं कि वो हमारे साथ, हमारी आर्मी जो बड़ी बहादुर आर्मी है उससे आमने सामने वो चौबीस घंटे लड़ाई नहीं लड़ सकता।
हम्म हम्म
तो इसलिए वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, हमारे इंटरनल अफेयर्स में कुछ ना कुछ घुसपैठ करके, चूंकि कश्मीर में घुसपैठ करके पूरा जो डिस्टर्ब एरियाज है वहां वो अपने लोगों को भेजता है, जैसे कारगिल में उसे भेजा।
छिप छिप कर काम करता है पाकिस्तान। हम्म जी
सवाल यह है, मैं ये कह रहा हूं आपको कि देखिए आज निश्चित रूप से हम एक न्यूक्लियर कंट्री हैं, हम एक पूरा न्यूक्लियर जो परमाणु हथियारों से लैस देश है, लेकिन इसके बावजूद भी हमें अभी हम शांति काल में है। शांति काल में जो जो पीस एरिया, पीस टाइम है हमारे, हमारा कोई वार नहीं हो रहा है, लेकिन जो मिलिट्री स्ट्रेटजीज होती है पीस टाइम पर हमें लंबी युद्ध की लिए तैयार करना पड़ेगा देश को, क्योंकि जिस तरह से चाइना कर रहा है, चीन के जो रिसोर्सेज बढ़ रहे हैं, अभी एक रिटायर्ड जनरल साहब कह रहे थे कि देखिए चीन चीन मैं मानता हूं कि चीन की जो मिलिट्री माइट है बहुत एडवांस है।
हम्म
चीन जो है बासठ में हमको पछाड़ने के बाद चीन ने किसी देश के साथ कोई लड़ाई नहीं लड़ी। हमारे हमारे उसके बाद तीन चार पांच कॉन्फ्लिक्ट्स हो गए हैं पाकिस्तान के साथ, और चीन जो है बड़ी साइलेंटली बड़े साइलेंटली अपनी युद्ध तैयारियों को अंतिम रूप दे रहा है। वो बहुत आगे बढ़ गया है। और हमारी जो एयरफोर्स है, हमारे जो नेवीज है, उसका मुकाबला करने के लिए हमारे जो बासठ वार और पैंसठ तक कोई हमारे पास हमारी जो वायुसेना है उसके सामने चीन की तैयारी कहीं नहीं टिकती थी। लेकिन आज हालत यह है कि चीन जो है एयरफोर्स के मामले में भी, और उसके पास समुद्र नहीं है, समुद्र के मामले में चीन जो है कहां कितने आगे बढ़ रहा है। तो ये चीजें हमें देखनी पड़ेगी कि किस तरह से हम इस सुरक्षा वातावरण में, लेकिन हमारे जो सेना है उसका मनोबल बढ़ाने के लिए हमें प्रयास करने पड़ेंगे कि कैसे हम अपने सेना का मनोबल पर मनोबल बढ़ाएं। दूसरी बात यह है कि जो आर्मी जवान रिटायर हो जाते हैं, आप उसको अड़तीस साल में, सैंतीस साल में, बत्तीस साल में उसको रिटायर कर देते हैं। उसके बाद आप देखते हैं हमारे पास क्या उसकी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट आर्मी जवानों के लिए क्या हो रही है।
हम्म
इवन आर्मी के जनरल से इतने इंटेलिजेंट जनरल है, इनकी इतनी जबरदस्त ट्रेनिंग हो रही है। आज ये बताइए कि इतने हमारे जो सिविल जो हमारी जो चीजें हैं वहां इनका दखल कितना है, उनकी सेवाओं का उपयोग नहीं लिया जाता।
हम्म
ब्यूरोक्रेसी हावी है, ब्यूरोक्रेसी डोमिनेट करती है। मुझे याद है कि कारगिल के टाइम पर हमारे जो साजो सामान थे वो साजो सामान नहीं पहुंचे हमारे सोल्जर्स के लिए। हमने देखा कि जूते फटे हुए थे। मैं मस्कू, दरास, बतालिक उन एरियाज में गया तो हमारे सोल्जर्स ने बताया कि देखिए हमारे साथ जूते। तो ये जो शर्मनाक स्थिति है और इसके लिए हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है वो जिम्मेदार है। मैं अपने जो जर्नल्स बैठे हुए हैं यहाँ पर आपके पैनल में उनकी बातों, उनके दर्द को समझता हूं, लेकिन एज ए वार रिपोर्टर, मैं एज ए डिफेंस रिपोर्टर मैं मैं कहता हूं कि जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है, इस ब्यूरोक्रेसी को हमारी आर सेना की जरूरतों की तमाम चीजों से अलग करना चाहिए। और ये जो रिटायर्ड जो जनरल्स है इनके सलाह लेनी चाहिए कि हमारी जो सेना की तैयारियां हैं, हमारी जो आगे नई जनरेशन के लिए हमारी जो सुरक्षा की तैयारियां हैं, उनको किस ढंग से आगे ले जाएं।
जी
बजट में रोड़े अटकाए जाते हैं, फाइलें अटकाई जाती है, इनके प्रमोशन की फाइलें अटकाई जाती है।
ठीक। हम्म ये ये बहुत सारी डेफिनेटली उमाकांत
ये
उनमें
लखेरा,
बिल्कुल सच बोल रहे हैं,
जो ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल का एक आर्मी जनरल को ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल का ऑफिसर जो है करेक्टर सर्टिफिकेट देता है।
बिल्कुल। हम्म
नहीं नहीं, अरे आप एक साउथ साउथ ब्लॉक में आप बैठे हुए हैं फाइल के अंदर, आपको पता नहीं सियाचिन में, मस्कू वैली में, दरास में, बतालिक में, लेह में हमारे सोल्जर की क्या जरूरत है, हमारे आर्मी ऑफिसर किन कठिन परिस्थितियों में वहां काम कर रहे हैं,
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक।
ठीक,
वहां आठ आठ फीट जब बर्फ जमती है कैसे हमारे बर्फ जमती है, कैसे हमारे काम कर रहे हैं। मोराल, हमारे जो सैनिकों का मोराल मोराल अप रखने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए हमारी देश की जो सरकार है, देखिए छब्बीस जनवरी पर परेड करना ये तो बहुत छोटी सी चीज है, ये तो ऊंट के मुंह में जीरा। असली सवाल ये है कि कल कोई अगर वार की सिचुएशन होती है तो आपके पास क्या तैयारी है, कैसे आप निपटोगे?
लेकिन हम कितने तैयार हैं, ये the crux is कि हम कितने कितने तैयार हैं। मैं मैं लखेरा साहब, मुझे मुझे बीके पांडे जी को भी लाना होगा, मैं आपसे आपके पास फिर आऊंगी।
चीन और पाकिस्तान की जो दोहरी थ्रेट है उसको कैसे निपटोगे?
बीके पांडे जी, जो, जो बात प्रफुल्ल बख्शी कह रहे थे, उमाकांत लखेरा और साथ ही बाकी पैनलिस्ट भी कह रहे थे, इंपॉर्टेंट बात यह कि हम हमने आज जो तस्वीर देखी राजपथ से और डेफिनेटली वहां जो चीजें सामने रखी गई, K nine Vajra, M triple seven howitzer, ये सब भारत की ताकत है, हमें मजबूती देती है और दुश्मन को हम इससे जवाब भी देने के लिए तैयार हैं। लेकिन एट the same time ये भी एक एक बात है जिसपे चर्चा होनी चाहिए कि हम एक्चुअली कितने तैयार हैं। सर, आपको क्या लगता है?
ऐसा है कि हमारे जो पहले स्पीकर थे जनरल साहब और ये डिफेंस कॉरेस्पॉन्डेंट जो हैं, काफी कुछ कह गए हैं, लेकिन <clears throat> मेरा ख्याल यह है कि फौज की जो क्षमता है उसका अंदाजा Republic Day parade से नहीं लगाया जा सकता।
हम्म हम्म
Republic Day parade पर जो डिस्प्ले किया जाता है वो पब्लिक के लिए डिस्प्ले होता है, वो फौज की क्षमता को असेस करने के लिए नहीं होता। फौज की क्षमता अगर असेस करनी है तो उससे बेटर होगा एक्सरसाइज में देखिए।
हम्म
अभी एक्सरसाइज कोप इंडिया हुआ था, उससे पता लगा कि क्या हमारी you know क्षमता है। और सबसे अच्छा सबसे वो सिचुएशन जिसमें कि बहुत एक्यूरेटली असेस हो सकता है कि एक्चुअल जब वॉर हो, जैसे डोकलाम में जब कॉन्फ्रंटेशन हुआ उस समय पता लगा कि हम लोगों की क्षमता क्या है और हम किस तरह से चीन का सामना कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो ये जो शो के लिए जो होता है Republic Day parade वगैरह, ये एक दिखावा है, इससे हम लोगों को मिसगाइडेड नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म
ठीक है, नया नया इक्विपमेंट जो आया है उसको दिखा रहे हैं, पब्लिक के नॉलेज में दे रहे हैं कि हाँ ये हमारे पास इक्विपमेंट है, लेकिन उसको हम किस तरह से
नहीं, लेकिन लेकिन बीके पांडे, आपको लगता है कि हम एड ऑन कर रहे हैं? ये एक अच्छी बात है। सबसे मैंने जैसा कहा भी प्रफुल्ल बख्शी साहब से कि हम बेटर लेट देन नेवर की कंडीशन में भले अभी भी हैं, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि हम एड ऑन कर रहे हैं। अगर हमें जवाब देना है चीन को, अगर हमें जवाब देना है पाकिस्तान को, लगातार हम दे भी रहे हैं, तो हमें अपनी स्ट्रेटेजीज के साथ साथ अपने इस एंड पे भी मजबूती लानी होगी।
थल सेना और नौसेना के लिए तो ठीक है, लेकिन जहां तक वायुसेना का क्या का सवाल है, हमारी हालत तो बहुत बुरी है अभी।
हम्म
अभी आपको पता है कि किस तरह से रफाल पर you know public debate हो गया है और पॉलिटिकल डिबेट हो गया है और वो डील आगे नहीं बढ़ रही है, हो सकता है कैंसिल भी हो जाए।
जी
और जो अपने अंदर के लोग हैं उनको कोई चिंता नहीं है, वो जाके सुप्रीम कोर्ट में उसके खिलाफ पिटीशन दे रहे हैं।
Precarious situation.
हम्म
तो वो अब इस तरह से एंटी नेशनल लोग जो अब इस देश में हैं, तो हमको दुश्मन की क्या जरूरत है?
हम्म आप ये कह रहे हैं, मतलब मैं मैं जो मैसेज ले रही हूँ वो ये कि पहले अश्विनी सिवाच साहब, पहले हमें अपने देश में जो लोग बैठे हैं, जो जो क्रिटिसिज्म में पॉलिटिकल मोटिव्स तलाशते हैं, हमें पहले उनसे निपटना होगा।
सबसे सबसे तो यही
Do you think so?
देखो, हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो। देखो ये जो बता रहे हैं कि नेवी और आर्मी इनमें भी खामियां हैं, बट एयरफोर्स में तो बहुत बड़ी, जैसे बता रहे थे बख्शी साहब भी बयालीस टू पैंतालीस स्क्वाड्रन की जरूरत है अगर आपको दो फ्रंट लड़ाई लड़नी है, जो कि असलियत है।
Hmm
और आपके पास आप तीस स्क्वाड्रन रह गए हैं और आने वाले समय में MiG twenty five, MiG twenty seven phase out हो जाएंगे, आपके पास रह जाएंगे पच्चीस से छब्बीस स्क्वाड्रन।
hmm
अब हो क्या रहा है, पाकिस्तान के पास अभी भी छब्बीस स्क्वाड्रन है, वो बढ़ता जा रहा है, और पैंतालीस स्क्वाड्रन के करीब है चाइना के पास, और वो मॉडर्नाइज भी करता जा रहा है। तो एक प्रकार से बहुत बड़ा खतरा है। और ये रफेल जो आने थे हमारे पास, ये फोर फाइव जनरेशन है, फोर पॉइंट फाइव जनरेशन, ये दो स्क्वाड्रन आने थे, इमरजेंसी परचेज थी। अब ये भी मेरे को लगता है कंट्रोवर्सी में अगर आ गए तो देश के लिए बहुत हानिकारक हो सकता है। ये जरूरी से जरूरी चाहिए, क्योंकि हमारी जो स्ट्रेंथ इतनी डिप्लीटेड हो जाएगी कि एयरफोर्स का अगले मॉडर्न लड़ाई में बहुत ताकतवर होना बहुत जरूरी है। एक दूसरी बात आपको समझनी पड़ेगी, जो हम कह रहे हैं चीन एक बहुत ही सिस्टमेटिकली बढ़ता जा रहा है, मॉडर्नाइज करता जा रहा है, चाहे तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है या कैपेसिटी बिल्डिंग है बॉर्डर पे, या वो आपके इंडियन ओशन में है, या वो उसकी हवाई ताकत है।
hmm
मुझे एक और चीज का डर लगता है, पाकिस्तान भी धीरे धीरे करता जा रहा है। पाकिस्तान का जो साइज है और उसकी पॉपुलेशन है भारत से एक छह गुना कम है, उसकी इकोनॉमी पांच गुना कम है, मगर उसकी फौज साठ परसेंट है।
hmm
वो जे ट्वेंटी और जे सेवन खरीद रहा है, क्योंकि ये चीज एक प्रकार है, वो हथियार जो भी खरीद रहा है मॉडर्नाइज,
hmm
मिलके बना रहा है।
वो उन बना रहा है, जो भी चीज खरीदेगा वो किसके इस्तेमाल करेगा अगेंस्ट, जरूरी है इंडिया में।
hmm hmm
और आप देखो उसने पूरा एडी से चोटी जोर लगा रखा है कि भारत किसी तरीके से अफगानिस्तान में कोई रोल ना करे।
hmm
तो पाकिस्तान का डर तो और भी ज्यादा है, जो कि हाइब्रिड वारफेयर खेल रहा है हमारे साथ। जैसे बख्शी साहब बता रहे थे कि भाई हो सकता है ये कन्वेंशनल वारफेयर ना लड़ पाए तो ये आप काउंटर ये इंसर्जेंसी कराएगा, मिलिटेंसी कराएगा, टेररिज्म कराएगा। मैं ये कह रहा हूं इसके अलावा भी वो अपनी फौज को मॉडर्नाइज कर रहा है, हमारे से छह गुना कम होते हुए भी वो फास्ट।
hmm
और चीन तो आपको मालूम ही है कि पूरे जोर से आज की तारीख में हमारे ही लिए नहीं पूरे वर्ल्ड के लिए खतरा है।
hmm
और अमेरिका को भी ये पता है कि भाई चीन की जो क्षमता इतनी बढ़ गई है, चाहे वो नेवी हो या एयरफोर्स है, आने वाले अगले समय में ये पूरे पूरे वर्ल्ड के लिए एक खतरा हो सकता है।
hmm Praful Bakshi, आप ऐड ऑन करें।
देखिए, मैं ये बात कर रहा था, ये बिल्कुल ठीक बोला, जैसे कि एयर मार्शल पांडे भी बोल रहे थे कि हमारी जो एयरफोर्स की जो स्थिति है वो रिक्वायर करती है इमीडिएट क्या कहते हैं रेक्टिफिकेशन की।
हम्म हम्म
एयर पावर जहां पर नहीं होती वहां हार मुकर्रर होती है। सारी लड़ाइयां देख लीजिए, नाइनटीन सिक्सटी टू में आपने अपनी एयर पावर नहीं लगाई, आपको कितनी बुरी शिकस्त मिली। लोंगेवाला में पाकिस्तान की शिकस्त यह थी कि एयर पावर नहीं थी।
हम्म
आप देखिए पर्ल हार्बर में अमेरिका को एयर पावर ने हिला दिया था। जर्मन नेवी डूबी because air power नहीं थी, रशियन नेवी कमजोर रही, एयर पावर नहीं थी, और चाइना नेवी एयर पावर को इंक्रीज कर रही है।
हम्म
एयर पावर हर जगह हर एक चीज का अंग है, आर्मी का, एयरफोर्स का, नेवी का, एवरीवेयर। अगर आप एयर पावर को जिस इग्नोर करेंगे जैसे हिंदुस्तान ने किया, जैसे हम सब कह रहे हैं, ये इतनी चिंताजनक सिचुएशन बन जाएगी कि जैसे एयर मार्शल पांडे ने बोला था, हमें दुश्मनों की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम खुद ही अपने दुश्मन बन जाएंगे।
हम्म हम्म
तो ये बहुत जरूरी है।
हम्म हम्म
अब इसको किस तरीके से सॉल्व किया जाए, ये जो है until a white paper is written and produced सारी देश के लिए, नेशनल स्टडी के लिए, तब तक बात नहीं बनेगी।
हम्म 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 ठीक।
इसमें कोई सीक्रेसी नहीं रहनी चाहिए कि हम इस सिचुएशन को कैसे ओवरकम करेंगे।
हम्म कैसे ओवरकम करें?
और ऑपोजिशन से पूछा चाहिए कि क्या करना चाहते हैं, कि ताकि आपको सजेस्ट करें और वो उसको अपोज करना शुरू कर दें।
हम्म ठीक।
तो ये सारी की सारी।
हम्म ठीक सर। के के सिन्हा, आपको क्या लगता है कि प्रॉब्लम कहां पर है? हम जिन दिक्कतों की भी बात कर रहे हैं वहां वहां दिक्कत क्यों आ रही है? अगर हमें अपनी वायु सेना को मजबूत करना है और हम नहीं कर पा रहे हैं, कंट्रोवर्सीज को अगर हम इधर रखें तो इतना बड़ा हमारा डिफेंस डिपार्टमेंट है, हमारी पूरी मिनिस्ट्री है, एंड डेफिनेटली एक्सपर्ट्स तो उसमें भी होंगे, आ, उनकी अपनी भी प्लानिंग होगी। मतलब मैं ये समझने की कोशिश कर रही हूँ प्रॉब्लम कहां पर आ रही है।
देखिए, प्रॉब्लम हमारे नेशनल कैरेक्टर में है और कहीं नहीं है।
हम्म
और मैं इतना ग्रिम पिक्चर भी नहीं जिस तरह से you know खुल के बात आ रही है, ये हमारी कंसर्न्स हैं, मगर आप प्रैग्मेटिक होगी।
जी हम्म
जमीनी हालात तो यही है और वस्तुस्थिति लेकर चलेंगे।
हम्म
और मैं ये आपको हमारे you know इस प्रोग्राम से ये मैसेजिंग नहीं जाना चाहिए, एब्सोल्युटली ये गलत होगा ये कहना कि आप एब्सोल्युटली चाइना को ऐसा आप कर दीजिए। आज भी हम पूरे हमारी जब आप फोर्स टू फोर्स कंपैरिजन है, चाहे वो सीज में है, चाहे एयर में भी है, चाहे ग्राउंड पे है, हम एब्सोल्युटली फॉर्म्ड हैं और करेक्ट पोजीशंस में हैं। ये एब्सोल्युटली करेक्ट है कि हमारी you know क्षमता बढ़नी चाहिए। और ये इसमें कारण क्या है? देखिए, कोई भी सरकार रही हो, चाहे वो दो हज़ार एक में ले लीजिए, कारगिल वार हुआ, उसके बाद एक रिपोर्ट आई थी, सबको पता है, और उसके बाद ये चलती आ रही। प्रॉब्लम हमारे नेशनल कैरेक्टर में है। क्यों नहीं इसकी प्रोक्योरमेंट हुई, क्यों हमारी स्क्वाड्रन डिप्लीट हुई, क्यों स्क्वाड्रन के ऊपर बात हो रही है? ये हुआ कि प्रोक्योर तो सब करना चाहते हैं, हमें डिफेंस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी बना ली, मगर वो you know उसका है तीन साल में प्रोक्योरमेंट हो जानी चाहिए और पंद्रह पंद्रह साल तक प्रोक्योरमेंट्स नहीं हो रही हैं। लोगों के हाथ कांपते हैं। देखिए, किसी ने डिसीजन लिया कि दो स्क्वाड्रन लेकर आएंगे और आप देखिए कैसे डिबेट होती है, और ये कहते हैं हमारे फौज के बीच से भी लोग आते हैं और उसको you know दो स्क्वाड्रन आने में भी लगता है जैसे किसी को मिर्ची लग गई है।
हम्म हम्म
पाकिस्तान की भाषा, चाइना की भाषा बोलते हैं।
नहीं, पर ये मिर्ची क्यों लगती है, मैं यही यही मैं समझने की कोशिश।
ये, ये मैं मेरे खत्म करने दीजिए।
जी जी।
ये चीजें देखिए आपके डिबेट से जैसे पब्लिक डिस्कोर्स में आया है, लोग इस चीजों को समझते हैं, जो शंका है दो वो निकलती है, सुप्रीम कोर्ट डिसीजन दे देता है। सुप्रीम कोर्ट कहता है ना कि और उससे बढ़ करके और क्या एक होगा, वो क्लियर कट दिया है। मगर डिबेट तो चलता आ रहा है, ये हमारी नेशनल कैरेक्टर है, मगर नेशनल कैरेक्टर से हमें निकलना पड़ेगा। फौज को, मेरे ऐसे यहां बैठे सब जनरल साहब को और विंग कमांडर साहब को, सबको ये समझना पड़ेगा कि ये हमारी हालात है, इससे निकलना है। मैं आपको बताऊं आज की स्थिति क्या है, ऐसा कोई नहीं कि आपको घबराने की बात है। ठीक है, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल आज से नहीं पच्चीस सालों से ये बात चल रही है, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल लगा रहा है स्ट्रिंग। अरे भाई चाबहार में हम भी गए हैं, चाबहार आपको पता ही होगा, हम भी अभी you know south Africa के ये लोग आए हैं, हम you know Cape of Good Hope है जहां, वहां पर भी हम देखिए इंडिया भी अभी इंडियन ओशन, पहले इसको इंडिया इंडो पैसिफिक कहते थे ना, इसका नाम था एशिया पैसिफिक, अभी इंडो पैसिफिक हुआ है, क्योंकि हमारी जो पार है, मैं बार बार कहता हूं कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल पार है, कंसर्न्स हैं, और सब हमारे जनरल साहब, विंग कमांडर साहब और you know हमारे जो ये पहले बोल रहे थे, उन्होंने एक्सटर्नली कर, मगर देश की जनता को यह भी समझना पड़ेगी कि हमारी जो कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल पावर में हमारी इसी फोर्स टू फोर्स, ऐसा नहीं होता कि आपने इतना हाई एयरक्राफ्ट कर दिया है।
जी जी।
एयरफोर्स के अंदर में आपको बताया बासठ में जैसे बताया कि नहीं यूज हुआ, आज के दिन में तार जो ऑटोनॉमस रीजन है जहां से चाइना ने हमारे यहां एयरफोर्स से ऑपरेट करना है, उसकी क्षमता नहीं है कि ऑपरेट कर पाए। हाँ, यदि वो अपने you know छह सात जो आप बता रही थी जो वो बना रहा है, एक कैरियर ग्रुप को बना रहा है, वहां से वो ऑपरेट कर पाएगा। मगर आज force to force air force को भी वो नहीं झेल सकता, क्योंकि हमारी क्षमता है कि हम हम उड़ सकते हैं उस हाइट में, चाइना नहीं कर सकता। देखिए आप यदि हम पाकिस्तान को ले लें, उसकी जो प्रॉक्सी वार की बात अलग है, मगर आप कन्वेंशनली उसका कोई मुकाबला नहीं है। आज जरूरत क्या है? आज आपको अपने फ्रंटियर से बाहर निकलने की जरूरत है। इंडिया, इंडियन आर्म फोर्सेस को, इंडिया को एक कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से बाहर निकलना है, ये नहीं कि आपको डिप्लॉय करना है कि अफगानिस्तान में जाके लग जाइए। और हमको अपने फ्रंटियर से, ये जो हम टू एंड हाफ फ्रंट की जो बात करते हैं ना, मैं बार बार ये बताता हूं, इससे आगे निकलना पड़ेगा। अदरवाइज हम जब डिबेट करते हैं, हम अपनी जनता को एक गलत मैसेजिंग करते हैं, और वो उस समय होगी जब हमारे पॉलिटिकल लीडरशिप हमारी स्ट्रेटेजिक अंडरस्टैंडिंग को समझेंगे, वो समझते नहीं है। आज आपके देखिए कैबिनेट में भी दो तीन रक्षा के विशेष चीफ ही एक आया हुआ है, मगर उसको कहां लगाते हैं आप? आप डिफेंस मिनिस्ट्री में तो कहीं नहीं लाते ना।
एक राजवंदन सिंह राठौर साहब भी हैं, उनको अब आप बताइए, वो तो है ना, चुन के आए हुए हैं ना लोग, उनके एक्सपर्टीज को तो नहीं लगा रहे ना हम।
हम्म
तो हम इन चीजों को फिर ये हमारी पॉलिसीज में प्रॉब्लम है, ना तो कि हमारे आ, काम करने की इच्छा।
हम्म मैं मेरे हाँ
सब लोग अच्छा सोचते हैं, सब राजनेता अच्छा सोचते हैं, चाहे ऑपोजिशन में है या रूलिंग पार्टी है, मगर हमको इन डिबेटों से इन हम अपनी पावर को बढ़ानी पड़ेगी।
हम्म हम्म इसी इसी जी सिन्हा साहब, इसी इसी पॉइंट के साथ मुझे क्लोज करना होगा, मेरे पास वक्त फिलहाल इतना ही है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका शामिल होने के लिए चर्चा में। ए के सिवाच साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। साथ ही हमारे साथ प्रफुल्ल बख्शी थे, बी के पांडे साहब थे और उमाकांत लखेरा साहब थे। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया आज की चर्चा में शामिल होने के लिए। जवाब तो देना होगा मैं आज के लिए बस इतना। इंडिया न्यूज पर खबरें आगे भी।